Hello friends, welcome to shfashionworld. आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये देखिए ये वाला डिजाइन आज आपको बनाना सिखाऊंगी। दो कलर का डिजाइन आज आपके लिए लेकर के आई हूँ जो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। देखिए मैंने इसमें Mustered और व्हाइट कलर यूज किया है। लीफ की शेप में डिजाइन आता है, जैसे ऊपर की तरफ को हमारी टहनी होती है उसी की तरह से हमारा ये डिजाइन भी। इस डिजाइन को किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, जो भी आप टू कलर में बनाना चाहते हो। सो चलिए देखते हैं हमारा ये डिजाइन किस तरह से बनता है। तो इस डिजाइन को बनाने के लिए आपने रखने हैं 11 के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको उसमें 9 कर लेना है। दे चाहिए उनको आपको 11 से मल्टीप्लाई करना है, मतलब 11 के मल्टीपल में आपको फंदे लेने हैं और प्लस उसमें 9 कर लेना है, जमा 9 कर लेना है। जैसे कि देखिए मैंने यहाँ पर 20 स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं, अब 11 मैंने लगाए हैं, प्लस 9 करके मैंने यहाँ पर 20 फंदे सिलाई में डाले हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो दो कलर की कोई भी वूल ले लीजिए। मैं Mustered और व्हाइट कलर यहाँ पर यूज कर रही हूँ, आप कोई भी दो कलर इसमें यूज कर सकते हो। तो ये जो डिजाइन है देखिए ये हम रॉन्ग साइड से बनाना स्टार्ट करेंगे, उल्टी तरफ से हम इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे। व्हाइट कलर की वूल भी आपने रखनी है। तो दूसरी जो ये मेन कलर Mustered कलर से मैंने यहाँ पर फंदे डाल लिए हैं। अब मैं हूँ रॉन्ग साइड पर, रो वन रॉन्ग साइड से, पहली रो उल्टी तरफ से। ध्यान से देखिएगा क्या करेंगे, पहला फंदा उल्टा उतारा। अब यहां पर आपको बहुत ध्यान से देखना है। दो फंदे उल्टे बनाएंगे Mustered कलर से, दो फंदे हमने देखिए उल्टे बना लिए। अब हम यहां पर धागा, दूसरे कलर का धागा ज्वाइन करेंगे। तो एक फंदा देखिए यहाँ पर हम व्हाइट कलर से बनाएंगे। इस तरह से मैं यहाँ पर व्हाइट कलर अटैच कर दूंगी। ये देखिए व्हाइट कलर से बनाया। फिर इस वूल को हम इस तरह से आगे ले जाएंगे। ये धागा आगे ले जाना बहुत जरूरी होता है। ये देखिए एक फंदा हम Mustered कलर से बनाएंगे, फिर इस धागे को इस तरह से आगे की तरफ को रखेंगे और फिर एक फंदा देखिए हम यहाँ पर व्हाइट कलर से बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से हम यहाँ पर व्हाइट कलर से बना लेंगे। फिर ये व्हाइट धागा हम आगे की तरफ ले जाएंगे ऐसे। इस धागे को भी आपको आगे की तरफ ले जाना है क्योंकि हम ये डबल धागा चलाते हुए डिजाइन बनाएंगे। तो अब हमने देखिए यहाँ पर 8 फंदे Mustered कलर से बनाने हैं। इसी कलर से बनाएंगे हम। देखिए 2 3 4, ये देखिए इस तरह से। और इसको भी देखिए हम इस तरह से आगे ले जाएंगे। ये धागा भी हमने ध्यान रखना है, आपको ने जो व्हाइट कलर का धागा है वो भी आपको आगे ले जाना है। ये देखिए 1 2 3 4 5 6, फिर हम ये व्हाइट कलर का धागा भी आगे ले जाएंगे ऐसे।
फिर Mustered कलर से बनाएंगे सेवन और ये एट, ये देखिए ये एट, ये देखिए। अब ये देखिए क्या करेंगे हम, यहाँ से ये तीन फंदे हम शुरू के छोड़ देंगे, यहाँ से यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा व्हाइट से बनाएंगे, एक Mustered से, एक व्हाइट से, फिर आठ फंदे ये व्हाइट कलर से बन, सॉरी Mustered कलर से बनाएंगे। यही हम पूरी रो में रिपीट करते जाएंगे। फिर से देखिए, ये देखिए यहाँ पर हम एक फंदा व्हाइट कलर से बनाएंगे, इस फंदे को इस तरह से रखेंगे, फिर एक फंदा Mustered कलर से बनाएंगे, फिर एक फंदा फिर से व्हाइट से बनाएंगे, फिर उसके बाद हम आठ फंदे Mustered कलर से बनाएंगे। सारी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए हमारे पास ये तीन फंदे बचेंगे, दो हम ये, ये तीनों फंदे हमने Mustered कलर से बनाने हैं। देखिए वन टू और ये थ्री। तो अब आ जाइए रो टू पर राइट साइड से, दूसरी रो सीधी तरफ से ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा सीधा उतारा, अब दो फंदे जिस कलर से आप बना रहे हो उसी कलर से आपने कंटिन्यू करना है। दो फंदे Mustered के हैं तो इनको हम Mustered कलर से ही बनाएंगे। ये देखिए Mustered से बना लिए। अब इस वूल को हमने इस तरह से आगे की तरफ को रखना है, इस तरह से पकड़ेंगे देखिए। और अब हम यहाँ पर व्हाइट कलर से, यहाँ पर हमारा व्हाइट कलर का धागा है देखिए, व्हाइट कलर का फंदा है तो इसको व्हाइट कलर से ही बनाएंगे। लेकिन हम यहाँ पर इससे एक से तीन फंदे बनाएंगे जो व्हाइट कलर का है। इस तरह से बनाया एक बार, धागा आगे लाया, फिर इसको फिर से हमने सीधा बनाना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमने एक से यहाँ पर तीन फंदे क्रिएट कर लिए। अब इस वूल को व्हाइट कलर के धागे को हम आगे ले जाएंगे और फिर एक फंदा Mustered कलर से बनाएंगे, फिर Mustered कलर भी आगे ले जाएंगे, ऐसे पकड़ेंगे हम। और फिर ये जो व्हाइट कलर का धागा है इससे फिर से हमने एक से तीन फंदे क्रिएट करने हैं। पहली बार सीधा बनाया, धागा आगे लाया, फिर अगेन इसको सीधा बनाएंगे तो हमारे यहाँ पर एक से तीन फंदे बन जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर उसके बाद ये व्हाइट धागा आपको आगे ले जाना बहुत जरूरी है, मैं बार बार बोल रही हूँ। देखिए इस तरह से हम करेंगे। तो अब आठ फंदे हमने Mustered कलर से बनाने हैं। एक हो गया, दो, तीन और ये चार। फिर ये धागा भी देखिए आप आगे ले जाइए ऐसे। और जब आप ये इस तरह से डबल धागे से डिजाइन बनाते हो ना, जब आप ये धागा आगे ले जाते हो तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि पीछे आपका जो धागा है वो लूज होना चाहिए, अदरवाइज आपका डिजाइन टाइट हो जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ये धागा आपको लूज पकड़ना है, इसको खींचना नहीं है आपको, ठीक है, इसको आपको लूज ही पकड़ना है। तो फिर से हम यहाँ पर देखिए ये फंदे बना लेंगे जो Mustered कलर से हैं, ये बना लिए हमने।
अब ये शुरू के देखिए तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। क्या करना है देखिए, एक ये जो व्हाइट कलर के हमने एक से तीन बनाए, फिर Mustered कलर का फंदा बनाया, फिर फिर से एक से तीन बनाए, फिर आठ फंदे Mustered कलर से बनाए। अब यहाँ पर हमने फिर से देखिए ये व्हाइट कलर का धागा आगे लाना है। अब इसमें हम एक से फिर से तीन फंदे बनाएँगे। इसी तरह से हम रिपीट करेंगे पूरी रो में। देखिए इससे ये बना लिया, फिर इस तरह से किया। अब ये Mustered कलर का धागा हम आगे लाएँगे, इसे एक फंदा बनाया, फिर फिर से हमने व्हाइट का जो धागा है उसे एक से तीन फंदे निकालने हैं। ये देखिए ये तीन फंदे बना लिए, फिर ये इस तरह से ले आए व्हाइट कलर के धागे को आगे और फिर लास्ट में तीन फंदे सीधे। तो ये हो गई हमारी रो टू राइट साइड से। अब आ जाइए रो थ्री पर रॉन्ग साइड से, थर्ड रो उल्टी तरफ से। ध्यान से देखिएगा क्या करेंगे। पहला फंदा उल्टा उतारा। अब देखिए ये दो फंदे हमने Mustered कलर से बनाने हैं। देखिए जो दो फंदे हैं उनको हम Mustered कलर से ही बनाएँगे इस तरह से। अब इस धागे को हम इसे आगे करेंगे और व्हाइट कलर का धागा हम पकड़ेंगे। अब ये जो तीन फंदे हमने बनाए थे इनको तीनों को हमने सिलाई से उतारना है। वन टू थ्री, तीनों को उतार लिया। अब ये जो Mustered कलर का फंदा है इसको भी हम उतारेंगे। फिर आगे वाले तीन फंदे भी हम उतारेंगे, जो एक से तीन फंदे हमने बनाए थे व्हाइट से। ये देखिए इस तरह से हम उतार देंगे, ठीक है। अब हम ये व्हाइट कलर का धागा इस तरह से आगे ले जाएँगे और फिर बीच में जो आठ फंदे Mustered कलर से बना रहे थे इसको हम Mustered कलर से ही बनाएँगे। लेकिन इसके साथ आपको एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो व्हाइट कलर का फंदा है देखिए इसको हमने, सॉरी व्हाइट कलर का जो धागा है वूल है उसको हमने आगे ले जाना है। इसी तरह से हम इसको रैप करते हुए आगे ले जाएँगे। तो इस तरह के जो डिजाइन होते हैं ना वो उसकी स्वेटरें बहुत गफ बनती है, बहुत गर्म बनती है, क्योंकि डबल धागे से बनता है। देखिए यहाँ पर भी डबल धागा आपको बनेगा तो काफी मोटी ये वूल बनती है और इस तरह के जो बच्चों को बनाओगे तो बहुत गर्म आपकी ये स्वेटर बनेगी। तो देखिए आठ फंदे हमने Mustered कलर से बना लिए। अब ये शुरू के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक फिर से अपना रिपीट पैटर्न हमने स्टार्ट करना है, यही हमने रिपीट करना है। क्या करेंगे, जो एक से तीन फंदे बनाए थे देखिए इनको हम उतारेंगे, जो सेंटर वाला फंदा है उसको भी हम उतारेंगे, फिर ये तीन फंदे फिर से हम सिलाई में स्लिप करेंगे, ये देखिए इस तरह से। फिर हम लास्ट में देखिए ये वाले फंदे भी Mustered कलर से बना लेंगे। बस बीच के फंदे हमने स्लिप करने हैं जहां पर हमारा डिजाइन आएगा। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमने बना लिया रो थ्री भी हमने रो पे आ जाइए राइट साइड से।
अब फोर्थ बना ली।
अब ध्यान से देखिए क्या करेंगे। पहला फंदा हमने देखिए इस पे सीधा उतार लिया।
इस तरह से हमने सीधा उतार लिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो हमने देखिए एक से तीन फंदे बनाए थे, जो व्हाइट वाले फंदे आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, इन तीनों को हम पहले पकड़ेंगे, इनको हम आगे लाएंगे, इन दो फंदों के आगे लाएंगे और इन दो फंदों को हम बीच में ले जाएंगे। तो पहले हम इन तीन फंदों को देखिए इस तरह से पकड़ेंगे, ये देखिए इस तरह से करेंगे और फिर इन दोनों को पीछे की तरफ से पीछे ले जाएंगे और इन तीनों को हम आगे ले आएंगे। अब आगे की तरफ से सिलाई को डालेंगे, ये देखिए इस तरह से सिलाई को डाला। अब ये जो व्हाइट कलर का धागा है इसी से हमने बनाने हैं, ये तीनों का हमने एक फंदा बना लेना है। ये देखिए हमने तीन तीनों का एक फंदा बना लिया। अब इस धागे को हम इस तरह से रखेंगे और ये जो Mustered कलर का धागा है उससे हमने ये तीन फंदे सीधे बना लेने। ये देखिए ये तीनों फंदे बना लिए। अब इस धागे को इस तरह से रखेंगे, व्हाइट कलर का धागा ऐसे आगे ले जाएंगे। अब ये जो ये वाले जो तीन फंदे हैं इनको हम इन दो फंदों, ये जो यहाँ पर आपको दो फंदे दिख रहे हैं इनके बाद में हमने इसको ले जाना है और ये दो फंदे हम आगे लाएंगे, बीच में हमने ये फंदे इकट्ठे करने हैं। तो देखिए इस तरह से हम सिलाई को डालेंगे। अब इन तीनों फंदों को ऐसे पीछे ले जाएंगे और ये दो फंदे बीच में ले आएंगे। अब इनको Mustered कलर से ही बनाएंगे क्योंकि Mustered कलर के फंदे हैं तो हमने ये Mustered कलर से ही बनाने हैं। ये देखिए इस तरह से। अब जो व्हाइट कलर के फंदे हैं तीन, इन तीनों को हमने देखिए इस तरह से सिलाई को डालना है, वन टू थ्री, और सिलाई को पीछे की तरफ को घुमाएंगे और फिर इन तीनों का हमने एक फंदा बना लेना है। ये देखिए फिर इससे हमारा ये इस तरह से डिजाइन क्रिएट होगा। ये देखिए इस तरह से होगा। फिर ये फिर चार फंदे हमने Mustered कलर से बनाने हैं। देखिए वन टू थ्री फोर, फिर हम ये व्हाइट कलर का धागा भी इस तरफ लाएंगे। तो देखिए ये जो शुरू का एक फंदा है इसको छोड़कर यहां से यहां तक हमने अपना फिर से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। यही ग्यारह फंदे हमने पूरी रो में रिपीट करने हैं। तो फिर से देख लीजिए, यहाँ पर देखिए दो फंदे हैं, इसके बाद जो ये तीन फंदे हैं व्हाइट कलर के, इसको हम आगे से सिलाई डालेंगे। ये देखिए इस तरह से आगे से सिलाई को डाला। अब ये दो फंदे हम बीच में ले जाएंगे और ये फंदे हम इस तरह से आगे लाएंगे। अब इनको हमने इन तीनों को देखिए हमने एक फंदा बना लेना है। ये व्हाइट कलर से ही हम बनाएंगे, इस बात का आपने ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरह से बना लिया। अब ये वाला फंदा हम, ये जो तीन फंदे हैं सेंटर के, इनको Mustered कलर से ही बनाएंगे। टू और ये थ्री, ये तीनों बना लिए। अब ये व्हाइट कलर का धागा भी हम वूल आगे ले जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए जो दो फंदे हैं, पीछे वाले जो दो फंदे हैं Mustered कलर के, इनको हमने सेंटर में लाना है, बाहर की तरफ से हम ये लाएंगे और ये वाले फंदे हम पीछे ले जाएंगे। तो इस तरह से देखिए हम इन दोनों का अब हम इस तरह से दोनों को भी सीधा बना लेंगे। और फिर अब इस फंदे को भी हम व्हाइट कलर के जो तीन फंदे हैं इनको भी हमने तीन का एक कर लेना है, लेकिन ध्यान ये रखना है हमने पीछे की तरफ से तीन का एक करना है। ये देखिए इस तरह से। फिर लास्ट में आपके पास एक फंदा बचेगा, इसको आपने Mustered कलर से बना लेना। तो देखिए आप फिर से हमने रो वन से स्टार्ट करना है। वैसे चार सिलाई का ही डिजाइन है। इसके बाद फिर से हमने रो वन से लेकर रो फोर तक रिपीट करना है, लेकिन मैं फिर भी आपको बताऊंगी यहाँ पर फिर से हम यहाँ पर रो वन स्टार्ट करेंगे। रो वन से लेकर रो फोर तक ही हमने कंटिन्यू करना है। क्या किया हमने, देखिए पहला फंदा हमने उतारा, अब उसके बाद दो फंदे हम Mustered कलर से बनाएंगे, वन और ये टू, दो फंदे हमने Mustered कलर से बनाए। इस फंदे को इस, इसको धागे को आगे ले आए। अब एक फंदा हमने व्हाइट कलर के धागे से बनाना है, धागा आगे लाया, एक फंदा हम Mustered कलर से बनाएंगे, फिर से हम एक फंदा व्हाइट कलर के धागे से बनाएंगे और फिर इस तरह से वूल को रखेंगे। उसके बाद हम आठ फंदे यहाँ पर Mustered कलर से बनाएंगे, वन टू थ्री फोर, साथ में हम देखिए ये वाली वूल भी आगे ले जाएंगे, फाइव सिक्स सेवन और ये एट। फिर ये व्हाइट कलर का धागा फिर से आगे लाएंगे, यहाँ पर फिर से हम एक फंदा व्हाइट कलर से बनाएंगे, एक फंदा Mustered कलर से बनाएंगे, फिर एक फंदा फिर से व्हाइट कलर से बनाएंगे, फिर आठ फंदे Mustered कलर से बनाएंगे। इसी तरह से हम करते जाएंगे। सारी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। देखिए लास्ट में हमारे पास तीन फंदे बचेंगे, तीनों हमने Mustered कलर से बनाने।
तो आप देखिए।
अब आपको पता चल गया होगा। इसके बाद फिर से हमने वैसे ही इस डिजाइन को बनाना है। ये देखिए कितना प्रिटी बन रहा है हमारा डिजाइन ये। तो यही चार रो आपको रिपीट करते जाना है। अब आपको डिजाइन अच्छे से समझ में आ गया होगा। यही चार रो आपको रिपीट करते जाना है और आपका ये ब्यूटीफुल सा डिजाइन देखिए कुछ इस तरह से बनता जाएगा। डिजाइन कैसा लगा आपको प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए।